साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MPPSC 2020-21, upsi 2021 और अन्य सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण एक टॉपिक है नए ब्रांड एंबेसडर। इनसे प्रश्न आपकी हर परीक्षा में, चाहे कोई भी एग्जाम हो, चाहे रेलवे हो, बैंक हो, एसएससी हो, हर एक एग्जाम में आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं इस टॉपिक से। तो हर एक प्रश्न के बारे में हम आपको डिटेल में जानकारी देंगे। उससे पहले हम आपको बता दें, जैसा कि आपको पता है एमपीपीएससी प्री 2020 की एग्जाम डेट बढ़ गई है। तो यहाँ पर कुछ लोग कह रहे हैं कि कंपटीशन बढ़ जाएगा, मेरे हिसाब से कंपटीशन घट जाएगा। सर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है 80% ऐसा स्टूडेंट होगा जो पढ़ाई छोड़ करके अब क्या है, अपना उसका मन जो है पढ़ाई में नहीं लगेगा और चीज़ें छोड़ करके अब दूसरी जगह उसका मन लगने लगेगा। लेकिन वहीं पर 20% जो स्टूडेंट हैं जो बहुत ही ज़्यादा अपने सिलेक्शन को लेकर के एकदम टारगेटेड है, उनका मन अब पढ़ाई में और ज़्यादा लगेगा। क्यों? क्योंकि उनको ये पता है कि हमारी कमी कहाँ पर रह गई है, फिर उस कमी को वो पूरा करेंगे और डेली अपडेट होते रहेंगे। और डेली अपडेट होने के लिए आपको जरूरी है कि करंट अफेयर के जो भी टॉपिक आपको मिल रहे हैं, Current Affairs को आपको बिल्कुल करते चलना है साथ ही साथ में, क्योंकि फिर आप जब नए सिरे से तैयारी करेंगे, जब आपका एग्जाम आ जाएगा, फिर आप अगर नए सिरे से तैयारी करते हैं, फिर वो सारी चीज़ें आपको नई ही लगने लगेंगी। ठीक है, तो चीज़ें आपको भुलाना नहीं है, चीज़ों को आपको बार बार रिवाइज करना है। हम आपके लिए डेली बेसिस पर आपके लिए ऑब्जेक्टिव प्रश्न लेकर के आते रहेंगे, आप अपनी चीज़ों को रिवाइज करते रहिए, क्योंकि आपको पता है कि एग्जाम होगा और फिर सारी चीज़ें आपको नई लगने लगेंगी। ठीक है, तो बार बार रिवाइज करते रहिए, ऑब्जेक्टिव हम आपके लिए लेकर के आते रहेंगे। तो चलिए नए ब्रांड एंबेसडर की बात करते हैं, प्रश्न नंबर एक की ओर चलते हैं और पूरी जानकारी देते हुए आपको आगे बढ़ेंगे। तो देखिए प्रश्न नंबर एक है, अभी हाल ही में ई कॉमर्स कंपनी मिंत्रा ने किसे अपना ब्रांड एंबेसडर बनाया है? ऑप्शन ए है कियारा आडवाणी, ऑप्शन बी है सुनील शेट्टी, ऑप्शन सी आमिर खान, या फिर ऑप्शन नंबर डी है प्रियंका चोपड़ा। तो किस किसको यहाँ पर मिंत्रा ने अपना ब्रांड एंबेसडर बनाया है, आइए देखते हैं। सही आंसर है ए यानी कि कियारा आडवाणी को मिंत्रा ने अपना ब्रांड एंबेसडर बनाया है। तो ये मिंत्रा क्या है और कियारा आडवाणी कौन है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको आइए हम जानकारी देते हैं। तो देखिए मिंत्रा एक fashion designing e commerce company है। इस कंपनी की स्थापना 2007 में व्यक्तिगत उपहार और वस्तुओं को बेचने के लिए की गई थी। कब इसकी स्थापना की गई थी? तो 2007 में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए इसका मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है। इस कंपनी के संस्थापक कौन है? तो मुकेश बंसल जो है वो इस कंपनी के संस्थापक हैं। फ्लिपकार्ट इसकी पेरेंट कंपनी है। पेरेंट कंपनी भी याद रखिए, क्योंकि पूछ लिया जाता है कि मिंत्रा की पेरेंट कंपनी कौन है, तो फ्लिपकार्ट जो है वो इसकी पेरेंट कंपनी है। अभी हाल ही में कियारा आडवाणी को इस कंपनी ने अपना ब्रांड एंबेसडर बनाया है, जो कि एक अभिनेत्री हैं। तो कियारा आडवाणी एक अभिनेत्री हैं। आपने एम एस धोनी मूवी देखी होगी, उसमें जो साक्षी धोनी का रोल किया था वो थी कियारा आडवाणी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हर एक प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी देते हुए हम आगे बढ़ेंगे। चलिए प्रश्न नंबर दो की बात करते हैं।
देखिए, ड्रीम इलेवन के वर्तमान ब्रांड एंबेसडर कौन है? ऑप्शन ए है रोहित शर्मा, ऑप्शन बी है महेंद्र सिंह धोनी, ऑप्शन सी है विराट कोहली या फिर ऑप्शन नंबर डी है ऋषभ पंत। आइए देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि महेंद्र सिंह धोनी ड्रीम इलेवन के वर्तमान ब्रांड एंबेसडर हैं। अब पूरी चीज़ें आपको बताएंगे कि ड्रीम इलेवन की स्थापना कब हुई थी और ड्रीम इलेवन चर्चा में क्यों है और महेंद्र सिंह धोनी कौन है, इनके बारे में तो बताने की जरूरत ही नहीं है। आइए देखते हैं। तो देखिए, ड्रीम इलेवन एक भारतीय फैंटेसी स्पोर्ट प्लेटफॉर्म है। इसकी स्थापना सन 2008 में हुई थी। मुख्यालय की बात कर लेते हैं तो मुंबई में ड्रीम इलेवन का मुख्यालय है और वर्ष 2020 का जो आईपीएल दुबई में हुआ था, तेरहवां संस्करण था, उसकी स्पॉन्सरशिप किसने की थी? तो ड्रीम इलेवन ने ही उसकी स्पॉन्सरशिप की थी। ड्रीम इलेवन आईपीएल आपने नाम भी सुना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंपनी के संस्थापक की बात कर लेते हैं तो भावित सेठ और हर्ष जैन जो हैं वो ड्रीम इलेवन के संस्थापक हैं। महेंद्र सिंह धोनी की बात करते हैं तो महेंद्र सिंह धोनी पूर्व भारतीय कप्तान हैं। 2007 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, 2011 का one day world cup, champion trophy, Asia cup सभी में भारत को जीत दिलाने वाले कप्तान कौन हैं? तो महेंद्र सिंह धोनी है। ठीक है, 2007 में इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। देखिए, सारी चीज़ें आपको रिटर्न फॉर्म में हम उपलब्ध करा रहे हैं। इससे क्या फ़ायदा होगा, जब आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेंगे, टेलीग्राम चैनल पर ये चीज़ें पीडीएफ फॉर्म में आपको मिल जाएंगी। तो वीडियो देखिए, पीडीएफ देखिए और सारी चीज़ें आपको बार बार रिवाइज मतलब याद हो जाएंगी एक तरह से, यह आप, आपके लिए हम कह सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। टेलीग्राम कैसे ज्वाइन करना है तो बस टेलीग्राम ऐप पर जाइए, सर्च कीजिए Success Junction, वहां पर आपको टेलीग्राम हमारा लोगो मिल जाएगा, वहां पर आप ज्वाइन करके सारी पीडीएफ देख सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर तीन की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, बजाज आलियंज का नया ब्रांड एंबेसडर किसे बनाया गया है? ऑप्शन ए है Amitabh Bachchan, option B Ayushmann Khurrana, option C है संजय दत्त या फिर ऑप्शन नंबर डी है जुबीन नौटियाल। आइए देखते हैं आंसर। सही आंसर बी यानी कि आयुष्मान खुराना को बजाज आलियांज का नया ब्रांड एंबेसडर बनाया गया है। तो बजाज आलियांज कंपनी के बारे में हम जानकारी लेंगे, आयुष्मान खुराना के बारे में हम जानकारी लेंगे। आइए देखते हैं। तो देखिए, बजाज आलियांज एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी है। यह निजी क्षेत्र की सामान्य बीमा कंपनी है। तो एक बीमा कंपनी है कौन? बजाज आलियांज। इसकी स्थापना 2001 में की गई थी। मुख्यालय की बात करते हैं तो इसका मुख्यालय पुणे में स्थित है और इसकी parent company Bajaj Finserv Allianz है। तो पेरेंट कंपनी का नाम भी याद रखिएगा। मुख्यालय कहाँ पर है? पुणे में है। आयुष्मान खुराना की बात करते हैं तो आयुष्मान खुराना एक भारतीय अभिनेता और सिंगर हैं। इन्हें एक राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और चार फिल्म फेयर पुरस्कार अभी तक मिल चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं। तो देखिए, डिजिटल पेमेंट गेटवे की कंपनी फोन पे का ब्रांड एंबेसडर कौन है? ऑप्शन ए है Aamir Khan, option B Akshay Kumar, option C है रोहित शेट्टी या फिर ऑप्शन नंबर डी है ए आर रहमान। आइए देखते हैं। सही आंसर ए यानी कि आमिर खान जो है वो digital payment gateway company PhonePe के ब्रांड एंबेसडर हैं। आइए आपको फोन पे के बारे में पहले जानकारी देते हैं, फिर आमिर खान के बारे में जानकारी देते हैं कौन कौन से पुरस्कार इनको मिले हैं। तो देखिए, फोन पे एक भारतीय डिजिटल भुगतान और वित्तीय समावेशन की संस्था है। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है, तो याद रखिए फोन पे का मुख्यालय बेंगलुरु में है। इसकी स्थापना 2015 में की गई थी। आगे बढ़ते हैं, संस्थापक की बात करते हैं तो समीर निगम जो है वो फ़ोन पे के संस्थापक हैं और इसकी पेरेंट कंपनी भी कौन है, तो फ्लिपकार्ट ही इसकी पेरेंट कंपनी है फ़ोन पे की भी, ठीक है। आमिर खान की बात कर लेते हैं तो आमिर खान एक प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता हैं। इन्हें 2003 में पद्मश्री और 2010 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो आमिर खान को ये दो पुरस्कार भी मिले हैं, आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पाँच की ओर। देखिए प्रश्न नंबर पाँच, अभी हाल ही में सिक्किम राज्य का नया ब्रांड एंबेसडर किसे बनाया गया है? ऑप्शन है सौरभ गांगुली, ऑप्शन बी है A R Rahman, option C है अक्षय कुमार या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि ए आर रहमान को अभी हाल ही में सिक्किम राज्य का नया ब्रांड एंबेसडर बनाया गया है। आइए पूरी जानकारी लेते हैं ए आर रहमान के बारे में। तो देखिए ए आर रहमान को अभी हाल ही में सिक्किम का नया ब्रांड एंबेसडर नियुक्त किया गया है। ए आर रहमान का वास्तविक नाम क्या है, बहुत कम लोगों को पता है। इनका वास्तविक नाम दिलीप कुमार है। इन्हें 2010 में पद्म भूषण सहित छह राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। देखिए दो ग्रैमी अवार्ड, छह राष्ट्रीय पुरस्कार, पद्म भूषण और एक बाफ्टा अवार्ड भी मिल चुका है ए आर रहमान को। तो याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण व्यक्तित्व हैं आपके सभी परीक्षा की दृष्टि से। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर छः की ओर। तो देखिए प्रश्न नंबर छः, चीज़ें आपको अगर पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करते हुए जरूर चलिएगा मेरे भाई। तो सोनू सूद को किस कंपनी ने अपना ब्रांड एंबेसडर नियुक्त किया है? अब देखिए सोनू सूद अभी चर्चा में बने हुए हैं विभिन्न कारणों से, तो सारी चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं। तो किसने अपना ब्रांड एंबेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शन ए है डेल, ऑप्शन बी है एसर, ऑप्शन सी है बजाज, ऑप्शन डी है फिनोलेक्स। तो किस कंपनी ने सोनू सूद को अपना ब्रांड एंबेसडर नियुक्त किया है? आइए देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि एसर ने सोनू सूद को अपना ब्रांड एंबेसडर नियुक्त किया है। देखिए तो ताइवान कंपनी एसर ने सोनू सूद को भारत में अपना ब्रांड एंबेसडर नियुक्त किया है। यह इलेक्ट्रॉनिक सामान जैसे मोबाइल, लैपटॉप आदि बनाने वाली कंपनी है। एसर के बारे में आप जानते होंगे, ए सी ई आर आप देखेंगे तो कुछ लैपटॉप के पीछे लिखा भी रहता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सोनू सूद की। तो I am not a मसीहा सोनू सूद की आत्मकथा का नाम है। याद रखिएगा यह प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। I am not a मसीहा किसकी किताब है? तो सोनू सूद की किताब है I am not a मसीहा, ठीक है। इन्होंने एक योजना भी चलाई थी लॉकडाउन के समय पर, खुद कमाओ घर चलाओ योजना सोनू सूद ने चालू की थी। इसमें इन्होंने क्या किया था, तो ई रिक्शा का यहाँ पर वितरण किया था निःशुल्क, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न सात, ला लीगा के नए ब्रांड एंबेसडर कौन है? ऑप्शन ए है विराट कोहली, ऑप्शन बी है अक्षय कुमार, ऑप्शन सी है सचिन तेंदुलकर या फिर ऑप्शन नंबर डी है रोहित शर्मा। तो कौन है ला लीगा के नए ब्रांड एंबेसडर? आइए देखते हैं। सही आंसर है डी यानी कि रोहित शर्मा को ला लीगा का नया ब्रांड एंबेसडर बनाया गया है। अब ये ला लीगा क्या है और रोहित शर्मा, रोहित शर्मा के बारे में भी क्या बताना आप जानते ही हैं। ला लीगा के बारे में आइए जानकारी ले लेते हैं।
देखिए, ला लीगा स्पेन की एक प्रोफेशनल फुटबॉल लीग है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में की गई। ला लीगा का वर्तमान चैंपियन कौन है? तो 2019-20 का जो वर्तमान चैंपियन है ला लीगा का वो है रियल मैड्रिड, आपको याद रखना है। बाकी रोहित शर्मा का बात करते हैं तो रोहित शर्मा का संबंध क्रिकेट से है। इन्हें 2020 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए रोहित शर्मा को दो हज़ार बीस का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो आईपीएल में मुंबई इंडियंस के कप्तान हैं जैसा कि आपको पता ही है, और 2020 का आईपीएल भी किसने जीता है? तो मुंबई इंडियंस ने ही जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर आठ, नाडा ने अभी हाल ही में किसे अपना ब्रांड एंबेसडर नियुक्त किया है? तो नाडा क्या है और किसको ब्रांड एंबेसडर बनाया है, पूरी जानकारी आपको देते हैं। ऑप्शन ए है सुनील शेट्टी, ऑप्शन बी है कुणाल पांड्या, ऑप्शन सी अभिजीत बनर्जी, या फिर ऑप्शन नंबर डी है बाईचुंग भूटिया। आइए देखते हैं आंसर। सही आंसर ए यानी कि सुनील शेट्टी को नाडा ने अपना ब्रांड एंबेसडर बनाया है। आइए नाडा की फुल फॉर्म देखते हैं और कुछ जानकारी देते हैं आपको नाडा के बारे में। तो देखिए, नाडा का पूर्ण रूप है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। तो नाडा का फुल फॉर्म आपको पता चल गया। आदर्श वाक्य की बात कर लेते हैं, जो मोटो होता है तो निष्पक्षता से खेलो, ये नाडा नाडा का क्या है, आदर्श वाक्य है। स्थापना की बात करते हैं तो 24 नवंबर 2015 को नाडा की स्थापना की गई थी। उद्देश्य क्या है तो खिलाड़ियों में डोपिंग को रोकना नाडा का उद्देश्य है। मुख्यालय की बात कर लेते हैं तो नई दिल्ली में नाडा का मुख्यालय है और अध्यक्ष कौन होते हैं तो भारत के खेल मंत्री जो है वो नाडा के अध्यक्ष होते हैं। तो वर्तमान में कौन है, किरण रिजिजू जो है वो नाडा के अध्यक्ष हैं, जो कि भारत के वर्तमान खेल मंत्री हैं। चलिए प्रश्न नंबर नौ की ओर चलते हैं। तो प्रश्न नंबर नौ है, हरियाणा में योग और आयुर्वेद के नए ब्रांड एंबेसडर किसको बनाया गया है? ऑप्शन ए है प्रियंका चोपड़ा, ऑप्शन बी है दिया मिर्जा, ऑप्शन सी है बाबा रामदेव, या फिर ऑप्शन नंबर डी है विनेश फोगाट। तो किसे हरियाणा में ब्रांड एंबेसडर बनाया गया है योग के लिए? आइए देखते हैं। सही आंसर सी यानी कि बाबा रामदेव को यहाँ पर योग के लिए ब्रांड एंबेसडर बनाया गया है हरियाणा में। आइए देखते हैं हरियाणा के बारे में कुछ जानकारी। देखिए, हरियाणा में योग और आयुर्वेद के नए ब्रांड एंबेसडर बाबा रामदेव को बनाया गया है। हरियाणा के राज्यपाल की बात कर लेते हैं तो सत्यदेव नारायण आर्य जो हैं वो हरियाणा के राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं और राजधानी चंडीगढ़ है। ये सारी चीज़ें आपको पता ही होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर दस की ओर। तो पल्स पोलियो अभियान के ब्रांड एंबेसडर कौन है? ऑप्शन ए है अक्षय कुमार, ऑप्शन बी है रोहित शर्मा, ऑप्शन सी अमिताभ बच्चन, या फिर ऑप्शन नंबर डी है सोनू सूद। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर सी यानी कि अमिताभ बच्चन जो है वो पल्स पोलियो अभियान के ब्रांड एंबेसडर हैं और शुरू से ही बने हुए हैं। आइए पल्स पोलियो अभियान के बारे में कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, पल्स पोलियो टीकाकरण पीपीआई इसे कहते हैं कि शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। डब्ल्यू एच ओ ने 27 मार्च 2014 को भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है। एनटीपीसी रेलवे के सात से आठ शिफ्ट में यह प्रश्न पूछा गया कि भारत को कब पोलियो मुक्त मुक्त जो है डब्ल्यू एच ओ ने घोषित किया, तो 27 मार्च 2014 को भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया था। अमिताभ बच्चन की बात कर लेते हैं तो इन्हें angry young man, millennium star, big B के उपनाम से भी जाना जाता है। वहीं सम्मान की बात करते हैं, कौन कौन सा सम्मान इनको मिला है, तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2019, अमिताभ बच्चन को दिया गया है। पद्म विभूषण 2015 भी अमिताभ बच्चन को दिया गया है, ठीक है। 2001 का पद्म भूषण और पद्मश्री उन्नीस सौ चौरासी में अमिताभ बच्चन को दिया गया है। और जो दादा साहब फाल्के 2019 है, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है परीक्षाओं की दृष्टि से, ठीक है। चलिए, तो ये महत्वपूर्ण 10 प्रश्न थे जो आपके एम्बेसडर से संबंधित थे और ये परीक्षाओं में आपसे बार-बार पूछे जाएंगे। जो भी आगामी एग्जाम आने वाला है, upsi 2021 आपको पता ही है आने वाला है, और जहां तक है आज से फॉर्म इसके स्टार्ट हो जाएंगे। और MPPSC वालों से हम ये उम्मीद करते हैं कि वो जो है upsi भर सकते हैं, क्योंकि सिलेबस की यहाँ पर बात करें तो जो संविधान उन्होंने पढ़ा है वही संविधान आपको upsi में देखने को मिल जाएगा। फिजिकल अगर बात करते हैं तो नॉर्मल 5 किलोमीटर की दौड़ होती है, 4800 मीटर की दौड़ 28 मिनट में आप आसानी से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। सिलेबस लगभग लगभग सेम है, आप हिंदी MPPSC में पढ़ते हैं, हिंदी आपको यहाँ भी पढ़ना है, ठीक है। और मैथ और रीजनिंग आप सी सेट के लिए पढ़ते ही हैं, यहाँ पर भी आपको पढ़ना है। तो अगर आपके पास समय हो तो, वैसे फोकस रहिए आप MPPSC पे, लेकिन अगर आपके पास में समय हो तो आप upsi का फॉर्म भी भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए कल के प्रश्न की बात करते हैं। कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था और किस किस ने सही आंसर दिया उनके नाम की भी बात करेंगे, आइए देखते हैं। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर है विश्वनाथन आनंद, ठीक है। इनको जो है पहला जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था। वहीं पर बात करते हैं किस किस ने सही आंसर दिया है, तो विनोद धाकड़, प्रदीप निकाटजे और संध्या पट-, पाटिल, मोनिका शर्मा, प्रमीला प्रजापति, इन लोगों ने बहुत अच्छे से आंसर दिया है, पूरा डिटेल में लिख करके दिया है कि कब यहाँ पर राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार स्टार्ट हुआ था, किसको पहला मिला था, किसको आखिरी मिला है, सारी जानकारी इन्होंने दी। और बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, क्योंकि अगर आप कोई भी चीज़ लिखते हैं तो वो आपके दिमाग में सेट हो जाती है, ठीक है। तो आज के प्रश्न की हम बात करते हैं कि आज का प्रश्न आपके लिए है कि विनेश फोगाट का संबंध किस खेल से है, यह आपको बताना है। और विनेश फोगाट कहाँ की रहने वाली हैं और कौन सा मेडल उन्होंने जीता, अगर ये सारी चीज़ें आप बता देंगे, कौन सा पुरस्कार मिला है, तो बहुत अच्छी बात रहेगी, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियो थी आपके लिए और ऐसी वीडियो लगातार आती रहेंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आगामी सभी परीक्षाओं के लिए फ्री में तैयारी कराई जाती है। हर एक चीज़ यहाँ पर आपको डिटेल में बताई जाती है और टेलीग्राम पर उसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। और साथ ही साथ में हम आपको बता दें कि तैयारी अपनी बना करके रखिए, क्योंकि फिर अगर आप अभी तैयारी छोड़ देंगे तो चीज़ें आपको नई लगने लगेंगी एंड टाइम पर, ठीक है। चलिए नमस्कार।